Hi everyone, this is Aman. You are watching Excellent IT Solutions. तो हम लोग जो 30 डे का सी लैंग्वेज का चैलेंज चल रहा है उसमें आज डे 27 पे पहुंच गए हैं और हम लोगों ने सब कुछ सारा सी कवर कर लिया है। O LEVEL में जितना कुछ भी आता है सब कुछ हमने कवर कर लिया है। तो कल जैसा हम लोगों ने देखा कि जो है कल हम लोगों ने जो है जो पूरा पेपर कवर किया NIELIT में, NIELIT के एग्जाम में आया हुआ, और आज हम लोग देखने वाले हैं दूसरा NIELIT O LEVEL का पेपर जो जुलाई 17 का है। तो ये पूरे 40 क्वेश्चंस पूरे ऑब्जेक्टिव के कवर करेंगे और आप सभी लोगों को जो है साथ-साथ आंसर भी देते जाइएगा, कमेंट में लिखते जाइएगा कि जो भी आपको आंसर लगे, और फिर जब पूरा वीडियो पूरा हो जाए तो लास्ट में आप अपने आंसर ज़रूर लिखिएगा कि 40 में आपको कितने मिले। हम चाहते हैं कि कम से कम आपके 35 जितना हमने लास्ट, लास्ट 25, 27, 6 डेज में पढ़ाया है उन सब में आपको 35 ज़रूर मिल जाएं। तो बस कोशिश ये करिए कि सभी आंसर तुरंत तुरंत आंसर करने हैं। और हमने बताया कि जैसे एक घंटे का पेपर वहाँ पर आपको टाइम मिलेगा, एक घंटे के लिए, एक घंटे का टाइम आपको मिलेगा ऑब्जेक्टिव पेपर के लिए, तो उसमें आपको जो है कोशिश ये करनी है कि 45 मिनट ज़रूर दीजिए, 45 मिनट्स में हो जाए और इससे ज़्यादा टाइम ना लगाइए और 45 मिनट से कम भी टाइम ना रखिएगा, क्योंकि तमाम स्टूडेंट जल्दी जल्दी करते हैं और ऑब्जेक्टिव में फिर गलत हो जाता है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं पेपर। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन आ रहा है, जब हम बात करते हैं यहाँ पर तो पहला क्वेश्चन आ रहा है आपका जुलाई 17 का। तो जुलाई 17 में हम बात करने वाले हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सबसे पहले आता है एमसीक्यू। तो एमसीक्यू में हम आगे बढ़ते हैं। जैसा आप पेपर ये देख पा रहे हैं कि ये पेपर जो है जुलाई 17 का है। तो जुलाई 17 में हम लोग बात करने वाले हैं एमसीक्यू की। तो एमसीक्यू सबसे पहले आएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम एमसीक्यू पर। तो एमसीक्यू में ये पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर आ रहा है, देखिएगा। पहला क्वेश्चन कह रहा है which one is incorrect for C language. ठीक है ना, हम थोड़ा देखिए स्पीड स्पीड से चलेंगे, हाँ, और आप लोगों को भी जल्दी करना है ताकि ये पेपर जल्द से ऑब्जेक्टिव आप जल्दी से जल्दी कवर कर पाएं। तो चलिए which one is incorrect statement for C language, what do you think, क्या सोचते हैं आप? C compiler supports for octal integer constant, C compiler supports for hexadecimal integer constant, C compiler supports for binary integer constant और C compiler support for decimal integer constant. जो भी आपको लग रहा है ये आंसर होगा वो आप बताएं।
ये पूछ रहा है इनकरेक्ट, करेक्ट नहीं इनकरेक्ट। तो देखिए C compiler support octal integer constant को सपोर्ट करता है, हेक्साडेसिमल इंटीजर कांस्टेंट को भी सपोर्ट करता है, बाइनरी इंटीजर कांस्टेंट को भी सपोर्ट करता है, और बाइनरी इंटीजर कांस्टेंट को सपोर्ट नहीं करता है, सॉरी, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर सी हो जाएगा, ये इनकरेक्ट है। और ये जो डी है C compiler support decimal integer constant, तो ये तो आप जानते ही सपोर्ट करता है। तो फर्स्ट का आंसर सी हो जाएगा। चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिए, ये जो इसमें दिया हुआ है what will be the output of the following code, following code का क्या आउटपुट आएगा। तो यहाँ पे आ रहा है इंट एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे इंट एक्स वाई जेड की बात अगर हम कर रहे हैं, एक्स इक्वल टू, यहाँ पे देखिए ये, ये वन है, ये कैरेक्टर कांस्टेंट की तरह दिया हुआ है, वन माइनस जीरो, ठीक है ना। फिर उसी तरीके से ए माइनस बी, तो यहाँ पर ये दे रहा है और कह रहा है z equal to x plus y कह रहा है, लेकिन आपको पता है कि जो z है एक्स वाई जेड ये तीनों ही इंटीजर हैं, ये तीनों ही इंटीजर की तरह दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे ये कैरेक्टर की तरह जब हम इसको रख रहे हैं तो यहाँ, यहाँ पर जो है ये टाइप कास्टिंग हो रही है। तो जब टाइप कास्टिंग हो रही है, हमने बताया था कि टाइप कास्टिंग इम्प्लिसिट होती है और एक्सप्लिसिट होती है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे इम्प्लिसिटली टाइप कास्ट हो रहे हैं, तो अब जाहिर सी बात है यहाँ पर इसकी, इसकी जो भी एस्काई वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग ये वन बदल जाएगा, और जो जीरो होगा उसकी जो वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग बदल जाएगा। तो इसका जो डिफरेंस होगा वो वन माइनस जीरो का जो भी डिफरेंस होगा वहाँ पर जो भी वैल्यू होगी वो आगे पीछे होते हैं, तो यहाँ पर वैल्यू वन हो जाएगी। और ए माइनस बी की बात करें तो यहाँ पर भी अगर हम बात करें कि ए माइनस बी है तो वो जीरो वन माइनस जीरो और ये ए माइनस बी है, ए माइनस बी है तो ये, ये कुछ माइनस वन आ जाएगा, ठीक है ना। इसकी भी ए, ए और बी की हम जब एस्काई वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो ये माइनस वन आ जाएगा। तो एक्स प्लस वाई जब हम रखेंगे तो प्लस वन और माइनस वन, प्लस वन और माइनस वन का आंसर क्या हो जाएगा, जीरो। तो z का यहाँ पर जीरो आएगा, तो b का आंसर क्या हो जाएगा, वन पॉइंट टू का, वन पॉइंट टू का आंसर हो जाएगा आपका जीरो। तो ये जो आंसर आपको दिख रहा है तो जीरो आएगा, ए होगा, ठीक है ना। उम्मीद करते हैं आपने भी जीरो ही कहा होगा। चलिए ठीक है, अब हम वन पॉइंट थ्री पे आ जाते हैं। वन पॉइंट थ्री कह रहा है P asterisk P T R plus plus is equivalent to, तो एस्ट्रिक पी टी आर है वो किसके इक्विवेलेंट है, पी टी आर प्लस प्लस के, एस्ट्रिक पी टी आर के, प्लस प्लस पी टी आर के या प्लस प्लस एस्ट्रिक पी टी आर के। तो जिसके भी इक्विवेलेंट लगता हो आपको ये होगा वो बताएं। देखिए जो एस्ट्रिक पीटीआर प्लस प्लस लिखा हुआ है यहाँ पर, ये ऑपरेट ये आपको जो दिख रहा है यहाँ पर आप देख रहे हैं ये दोनों ही यूनरी ऑपरेटर हैं। तो यूनरी ऑपरेटर हैं, जब प्लस प्लस एस्ट्रिक पीटीआर लिखा हुआ है तो अब आपको पता है कि यूनरी ऑपरेटर को जब हम देखते हैं तो यहाँ पर राइट टू लेफ्ट यहाँ पर ले जाते हैं, राइट टू लेफ्ट पहले सॉल्व करते हैं, तो पहले ये प्लस प्लस हमें मिलेगा तो, लेकिन ये देख रहे हैं कि ये पोस्ट, पोस्ट इंक्रीमेंट है, तो पोस्ट इंक्रीमेंट है और ये इंक्रीमेंट किस पे लगेगा, पॉइंटर पे लगेगा। तो पोस्ट इंक्रीमेंट है तो इसलिए ये बाद में लगेगा, बाद में ये इंप्लीमेंट होगा प्लस प्लस, पहले ये एस्ट्रिक हो जाएगा। तो ये जो है ये जो, जो भी वैल्यू करेगा ये एक, एक वैल्यू एक लोकेशन आगे बढ़ा देगा, ठीक है ना, और उसके बाद उस वैल्यू को उठाएगा।
तो ये asterisk P D R plus plus ये काम करता है। लेकिन यहाँ पर जब आप इसकी, इसकी वैल्यू को देख रहे हैं asterisk P D R plus plus, लेकिन ये जो है एस्ट्रिक पी डी आर, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे ये उसी सेम वैल्यू को ही उठाएगा। जब आप इसको उठाएंगे, जब इसको आप रन कराएंगे तो ये सेम वैल्यू को ही उठाएगा, उसी लोकेशन की वैल्यू को उठाएगा। जब उसी लोकेशन की वैल्यू को उठाएगा और ये वाला भी उसी लोकेशन की वैल्यू को उठाएगा, तो जिसकी वैल्यू को उठा रहा है, अगर मान लीजिए हमने कहा एक एरे है, एक एरे में जो है टेन ट्वेल्व थर्टीन फोर थर्टीन इसी तरीके से पांच नंबर लिखे हुए हैं, तो जो पहली लोकेशन पे जो भी वैल्यू होगी ये उसी को उठाएगा। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी जो पहली लोकेशन की वैल्यू को कौन दे सकता है, ये तो नहीं दे सकता, ये तो पॉइंटर है, ये तो एड्रेस में बढ़ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ एस्ट्रिक नहीं लगा हुआ है, आपको पता है डी रेफरेंस ऑपरेटर नहीं लगा हुआ है, तो ये वैल्यू नहीं उठाएगा, ये, ये ही वैल्यू उठा सकता है इसमें, बाकी ये, ये भी नहीं उठाएगा, ये भी, ये भी एड्रेस, एड्रेस बढ़ा देगा, वैल्यू नहीं उठाएगा। अब ये, ये भी अगर हम देखें तो ये भी इंक्रीमेंट कर देगा वैल्यू में, वैल्यू तो उठाएगा लेकिन ये इंक्रीमेंट करके वैल्यू उठा देगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर ये सिर्फ जो, जो, जो समय जो भी पॉइंटर में जो भी वैल्यू होगी, फर्स्ट वैल्यू होगी, ये उसी को उठाएगा। तो ये बी आंसर होगा इसका, इसका आंसर हो जाएगा बी, 1.3 का बी हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, which one of the following is not a proper storage class. Proper storage class इसमें से कौन सी नहीं है? ऑटो नहीं है, ये डीसीसी नहीं है, स्टैटिक नहीं है, एक्सटर्न नहीं है। आपको पता है कि ऑटो भी स्टोरेज क्लास है, स्टैटिक भी है, एक्सटर्न भी है, तो ये क्या डीसीसी नहीं है, तो इसका आंसर डीसीसी हो जाएगा कि डीसीसी प्रॉपर स्टोरेज क्लास नहीं है। डीसीसी कौन सी स्टोरेज क्लास होती है हाँ, तो चौथी जो इसमें मिसिंग है वो क्या होती है, रजिस्टर होती है। चलिए नेक्स्ट आ रहा है, which one is the following can not be use as identifier. इसमें से क्या ऐसी चीज है जो आइडेंटिफायर के तौर पे यूज नहीं हो सकती? स्पेसेस यूज नहीं हो सकते, डिजिट्स यूज नहीं हो सकते, अंडरस्कोर्स यूज नहीं हो सकते, लेटर्स यूज नहीं हो सकते। तो अब ये कह रहा है कि कौन सा आइडेंटिफायर के तौर पे यूज नहीं हो सकता। आइडेंटिफायर्स में आप डिजिट यूज करते हैं, बस शुरुआत में नहीं कर सकते, लास्ट में कर सकते हैं, हमने कहा बीच में कर सकते हैं, लेकिन अंडरस्कोर, अंडरस्कोर भी आप यूज कर सकते हैं, लेटर्स भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बीच में स्पेस नहीं आ सकते हैं। तो पहला 1.5 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, A is the right answer. Next question आ रहा है, how many time is, how many times is a do while loop guaranteed to loop. तो कितनी बार वाइल लूप के चलने की, do while loop के चलने की गारंटी होती है, कितनी बार चलने की गारंटी होती है? जीरो टाइम्स या फिर इन्फिनिट टाइम्स या फिर वन टाइम्स या फिर वेरिएबल। तो ये डिपेंड करता है, हमने बताया कि do while loop एक बार जरूर चलता है, चाहे कंडीशन ट्रू हो या फॉल्स हो, एक बार जरूर चलता है। फॉर और वाइल में क्या होता है कि लूप एक बार नहीं चलते अगर कंडीशन फॉल्स होती है, इसमें कंडीशन फॉल्स होगी तब भी एक बार जरूर चलेगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 1.6 का आंसर क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेसिडेंस इज यूज, प्रेसिडेंस 1.7 कह रहा है प्रेसिडेंस इज यूज। प्रेसिडेंस क्यों यूज होती है? To determine which operator evaluated first from left to right, कौन सा ऑपरेटर पहले इवेल्युएट किया जाए लेफ्ट टू राइट। फिर हमने कहा to determine the level of an operator in a program, तो लेवल जो ऑपरेटर का लेवल होता है उसको डिटरमाइन करने के लिए, या फिर to determine, to determine how an expression involving more than one operator is इवेलुएटेड मतलब ये बताता है कि ये डिटरमाइन करने के लिए कि कैसे एक्सप्रेशन इन्वॉल्व है एक से ज्यादा ऑपरेटर को इवेलुएट करने में, या फिर to check the expression is valid और नॉट। तो इसमें क्या आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपको पता होगा प्रेसिडेंस का क्या क्या यूज करते हैं, प्रेसिडेंस का आप यही यूज करते हैं कि कौन सा पहले ऑपरेटर जो है, कौन सा पहले ऑपरेटर इवेलुएट होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, 1.7 का आंसर हो जाएगा ए। चलिए ठीक है, 1.8 पे आ जाते हैं। 1.8 कह रहा है identify the correct sequence of steps to run a program. Run a program मतलब प्रोग्राम को रन कराने के लिए कौन सा स्टेप सही है, सीक्वेंस सही है। लिंक, पहले लिंकिंग होती है, लोडिंग होती है, कोडिंग होती है, कंपाइलिंग होती है, एग्जीक्यूशन होता है, या फिर पहले code compile link execute load, या फिर code compile link and load and execute, या फिर compile code link load and execute. क्या होता है, सबसे पहले क्या किया जाता है, सबसे पहले आप कोड लिखते हो, कोडिंग होती है, फिर कंपाइलेशन होता है, फिर लिंकिंग होती है, फिर लिंकर आता है, फिर लोडिंग होती है और फिर प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाता है। इसका मतलब क्या होगा, इसका आंसर सी होगा। C is the right answer. 1.8 में C is the right answer. Next question आ रहा है 1.9। देखिए 1.9 आ रहा है, 1.9 में कुछ कोड लिखा हुआ है यहाँ पे, इफ क्या x इक्वल टू 0 है, y इक्वल टू 0 है, यहाँ पर आप देख रहे हैं 1.9 में। तो इस कोड में ये आउटपुट क्या आएगा, ये आउटपुट आपको बताना है कि इस कोड का आउटपुट क्या होगा, ठीक है ना। तो क्या इस कोड का आउटपुट आ सकता है, आप लोग क्या सोचते हैं कि इस कोड का आउटपुट क्या आएगा। क्या अगर x 0 से बड़ा हो फिर ये आप, और y, y भी 0 से बड़ा हो तो ट्रू करे और एल्स प्रिंट एफ फॉल्स करे। देखिए यहाँ पर आपको ध्यान देने की जरूरत है, यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, यहाँ पर जब हम यहाँ इफ के अंदर इफ रखते हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी कि जब आप इसको इस कोड को रन करा, कराएंगे, तो जब इस कोड को रन कराएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पर जो है जो है अब तमाम स्टूडेंट्स इसमें ये बताएंगे कि ये क्या आएगा कि भाई x 0 से बड़ा नहीं है, y 0 से बड़ा नहीं है, तो ज़ीरो हैं, बड़े नहीं हैं, जो बड़े नहीं हैं तो वो सीधे एल्स पे आएगा और प्रिंट एफ फॉल्स करेगा। ये आता, आपकी बात सही होती, ये एल्स प्रिंट करता, लेकिन ये एल्स प्रिंट नहीं करेगा, ये प्रिंट एफ फॉल्स नहीं करेगा। क्यों, इसकी वजह क्या है, क्योंकि यहाँ पर इसमें इसका आंसर ब्लैंक स्क्रीन होगा। ब्लैंक स्क्रीन हमने बताया कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम ये है कि जब आप इफ के इफ के अंदर लग, लगा रहे हैं तो यहाँ पे एरर तो नहीं आएगी, लेकिन ये जो है ये ब्लैंक स्क्रीन देगा। लेकिन अगर आपको इस कोड को सही करना हो, इस कोड को सही करना हो तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ये इफ के बाद जो है आप यहाँ पे कर्ली ब्रेस शुरू कर दीजिए, यहाँ पे कर्ली ब्रेस लगा दीजिए और उसके बाद आप यहाँ इस कोड को पूरे एक कर्ली ब्रेस के अंदर रखिए। इफ यहाँ पे कर्ली ब्रेस ऊपर शुरू करिए, नीचे बंद कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है ना, एल्स के पहले, तब ये प्रॉपर चलेगा जैसा आप सोच रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ब्रेसेस ना लगा होने की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है।
ये डैंगलिंग एल्स की दिक्कत होती है ये, लेकिन यहाँ पर आंसर ये आउटपुट में कोई दिक्कत नहीं होगा। आउटपुट में क्या आएगा, आउटपुट में ब्लैंक स्क्रीन आएगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए। तो 1.9 का आंसर ए हो जाएगा। चलिए ठीक है, 1.9 हो गया और 1.8 हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो ये सारी चीज़ें हो गई हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है 1.10। तो 1.10 देखिए, 1.10 कह रहा है what will be the output of the following code. तो आगे फॉलोइंग कोड का आउटपुट क्या होगा, ये जो कोड आपको दिख रहा है इसमें आउटपुट क्या होगा, ठीक है ना। I equal to two, I की वैल्यू 2 है, एस्ट्रिक जे है, J equal to address of I है, प्रिंट एफ है, I, I asterisk J asterisk I. अब देखिए इसका आउटपुट क्या होगा, ये जो प्रिंट एफ में कोड दिया हुआ है इसका आउटपुट क्या होगा, क्या आप सोचते हैं कि इसका क्या आउटपुट होगा। देखिए इसको ध्यान से समझिए। हमने कहा कि आई की वैल्यू पहले हमने 2 दे दी, फिर उसके बाद जे एक पॉइंटर बना लिया, फिर जे की वैल्यू एड्रेस ऑफ आई, मतलब जे में क्या आ गया, जे पॉइंटर है तो पॉइंटर दूसरे वेरिएबल के एड्रेस को रखता है, तो यहाँ पे जे में क्या आ गया, एड्रेस ऑफ आई। जब एड्रेस ऑफ आई आया तो इसका मतलब है कि आई की जो भी एड्रेस है वो आ गया, ठीक है ना। फिर यहाँ प्रिंटिंग कर रहे हैं, प्रिंटिंग कर रहे हैं परसेंट, हमने क्या परसेंट डी लगाया, जब परसेंट डी लगाया तो किसको किसको प्रिंट करेंगे, एक वैल्यू यहाँ पे प्रिंट होगी। अब यहाँ पर ये जो इवेलुएट होगा, ये जो पूरी कैलकुले पूरी एक्सप्रेशन है, ये जब इवेलुएट होगी इसका जो भी आंसर आएगा वो यहाँ पे प्रिंट होने वाला है। अब हमने कहा आई एस्ट्रिक, आई एस्ट्रिक, एक एस्ट्रिक तो लगा है कि मल्टीप्लीकेशन के लिए, फिर एस्ट्रिक जे, एस्ट्रिक जे का क्या मतलब है कि एस्ट्रिक जे किसको उठाएगा, एस्ट्रिक जे हमने कहा कि एस्ट्रिक जे उठाएगा आ, मतलब जे एक पॉइंटर है तो पॉइंटर अपनी वैल्यू को उठाएगा, अपने पॉइंटर अपने जिस भी वेरिएबल को पॉइंट आउट कर रहा होगा उसकी वैल्यू को उठाएगा। तो जे हमारा किस वेरिएबल को पॉइंट आउट कर रहा है, जे हमारा पॉइंट आउट कर रहा है आई को, तो आई आई की वैल्यू क्या है, 2 है, तो यहाँ पे ये 2 को उठाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई, आई की वैल्यू पहले से 2 थी, 2 इंटू फिर यहाँ पे फिर 2 हो जाएगा, और फिर आई 2 था, 2 इंटू टू इंटू टू, ये क्या हो जाएगा, 2 इंटू टू इंटू टू, और फिर ये एस्ट्रिक जे आखिरी में फिर 2। तो आप खुद ही बताइए 2 इंटू टू इंटू टू, तीन बार 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, और फिर आखिरी में प्लस एस्ट्रिक जे है, फिर ये एस्ट्रिक जे है, तो लास्ट में फिर जब एस्ट्रिक जे है तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये फिर प्लस टू हो जाएगा, तो टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट प्लस टू, तो एट प्लस टू क्या हो जाएगा, टेन, तो इसका आंसर क्या होगा, टेन, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन पॉइंट टेन, वन पॉइंट टेन का आंसर हो जाएगा टेन, ठीक है ना। आप लोग आंसर करते रहिएगा, तो वन पॉइंट टेन का आंसर क्या हो जाएगा, टेन। तो चलिए एमसीक्यू कवर हो गए। अब हम नेक्स्ट बात करने वाले हैं ट्रू फॉल्स की। ट्रू फॉल्स में देखिए पहला क्वेश्चन आ रहा है, two pointers variables can not be subtracted. क्या ऐसा है कि दो पॉइंटर वेरिएबल सब्ट्रैक्ट नहीं किए जा सकते हैं? हाँ, ये बात सही है, टू पॉइंटर वेरिएबल्स को सब्ट्रैक्ट करने का कोई मकसद नहीं हल होता है, इसलिए ये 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 बात क्या होगी, ये बात ट्रू होगी कि हाँ दो पॉइंटर वेरिएबल्स सब्ट्रैक्ट नहीं किए जा सकते। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है one point O, one point O is an example of double constant and float constant, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी ये क्या होगी, ये कंडीशन फॉल्स है कि वन पॉइंट ओ एग्जाम्पल नहीं है डबल कांस्टेंट या फ्लोट कांस्टेंट का, ठीक है ना। चलिए ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, ये ये तो 2.2 भी फॉल्स होगा, नेक्स्ट आ रहा है hash define is use to define symbolic constant. तो सिंबॉलिक कांस्टेंट के लिए हैश डिफाइन का यूज किया जाता है। ये बात ट्रू होगी कि फॉल्स होगी? आपको जैसा पता होगा हैश डिफाइन हमने बताया था, तो हैश डिफाइन का आप यूज करते हैं सिंबॉलिक कांस्टेंट को डिफाइन करने के लिए, तो ये भी क्या होगा, ट्रू होगा। कॉन्स्ट, कॉन्स्ट की, const keyword is use to define a symbolic constant, तो कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज किया जाता है सिंबॉलिक कांस्टेंट को। हमने कहा बताया है कि कॉन्स्ट भी दूसरा तरीका है, अगर हमें सिंबॉलिक कांस्टेंट को यूज करना है, सिंबॉलिक कांस्टेंट को डिफाइन करना है, तो कॉन्स्ट से भी हम डिफाइन कर सकते हैं। C O N S const pi is equal to three point one four लिख सकते हैं, या फिर वहाँ पे हैश डिफाइन पाई 3.14 लिख सकते हैं, हम बता चुके हैं। तो इसीलिए ये हैश डिफाइन 2.3 भी, 2.3 भी ट्रू है, 2.4 भी ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, two dimensional array is stored in memory physically as one dimensional array. तो क्या ये टू डायमेंशनल जो एरे होती है वो मेमोरी में वन डायमेंशनल एरे की तरह ही जो है स्टोर की जाती है फिजिकली? हाँ, ये बात सही है, तो ये भी ट्रू। 2.6, 2.6 कह रहा है size of a pointer which points to a structure depends on size of structure. तो जो साइज होता है हमारे पॉइंटर का वो डिपेंड करता है, which points to a structure depends on a size of structure. तो जो स्ट्रक्चर का साइज होता है, ठीक है ना, उस पर उसके पॉइंटर का साइज डिपेंड करता है। जो साइज ऑफ ए पॉइंटर होता है, जो पॉइंटर का साइज होता है विच पॉइंट्स टू स्ट्रक्चर, मतलब एक ऐसा पॉइंटर जो किसी एक स्ट्रक्चर को पॉइंट कर रहा होगा, वो उसका साइज क्या पॉइंटर पे, स्ट्रक्चर पे डिपेंड करेगा कि स्ट्रक्चर में कितने मेंबर्स हैं। आप जानते हैं कि स्ट्रक्चर का साइज कैसे निकालते हैं, उसके सारे मेंबर्स को ऐड करके निकालते हैं। लेकिन तो क्या पॉइंटर का भी उसी तरह से निकलेगा? पॉइंटर हमने बताया कि पॉइंटर कोई भी हो, पॉइंटर चूंकि एड्रेस रखता है और वो क्या रखता है, एक अनसाइंड इंटीजर, और इंटीजर कितने बाइट लेता है, हमने कहा 16 बिट कंपाइलर में 2 बाइट लेता है, तो सिर्फ 2 ही बाइट होगा, पॉइंटर की वैल्यू हमेशा 2 बाइट ही आनी है, ठीक है ना। तो वो किसी को भी पॉइंट आउट कर रहा होगा तो उसकी वैल्यू 2 ही बाइट आनी है, क्योंकि उसमें जो है जो पहली बाइट होती है उसका एड्रेस होता है। कोई भी कितना भी बड़ा सेगमेंट का को पॉइंट आउट कर रहा हो, जो फर्स्ट बाइट का एड्रेस ही उसके अंदर होता है, तो पॉइंटर हमेशा 2 बाइट होगा 16 बिट कंपाइलर में। अगर मान लीजिए आपका ऑपरेटिंग सिस्टम 32 बिट है तो इंटीजर अगर वहाँ 4 है उसका साइज, तो उस पॉइंटर का भी साइज 4 होगा, मतलब इंटीजर का जितना साइज होगा उतना ही होगा, ये बात समझ लीजिए, क्योंकि अनसाइंड इंट लेता है। फिर हमने कहा और भले कैरेक्टर को पॉइंट आउट कर रहा हो तब भी वो 2 बाइट लेता है, हम बात कर चुके हैं। फिर हमने कहा all the members of a union share the same memory location, जो जो मेंबर्स होते हैं यूनियन के, क्या वो एक ही में क्या सेम मेमोरी लोकेशन को शेयर करते हैं? आप हमने यूनियन के लाइव में हमने बात किया था, बहुत अच्छे से समझाया था कि जितने भी मेंबर्स होते हैं यूनियन के वो सब क्या करते हैं, वो मेमोरी एक ही मेमोरी लोकेशन को शेयर करते हैं, मतलब उनकी शुरुआत एक ही जगह से होती है, तो मतलब है कि उनका मेमोरी लोकेशन एक ही होता है और अलग अलग वो यूज करते हैं। तो ये 2.7 का भी ये बात ट्रू हो जाएगी। और 2.6, 2.6 हमने बताया कि ये क्या होता है, 2.6 फॉल्स हो जाएगा। हमने आपको बताया ना कि size of a pointer which point to a structure depends on size of a structure, ये साइज ऑफ स्ट्रक्चर पे कह रहे हैं तो ये बात गलत है, ऐसा नहीं है। हमने बताया ठीक है ना कि इसका 2 ही बाइट होता है, तो ये 2.6 फॉल्स, 2.7 ट्रू, करेक्ट कर लीजिएगा अगर, अगर कोई कंफ्यूजन हो। Break keyword is mandatory in switch case structure, switch case के स्ट्रक्चर में ब्रेक कीवर्ड होना ही चाहिए, क्या जरूरी है? हम बता चुके हैं कि हाँ जरूरी है। अगर ब्रेक नहीं लगाएंगे आप तो क्या होगा, आपका जो आउटपुट आप चाह रहे हैं वो सही नहीं आएगा, गलत आएगा, ठीक है ना। तो ब्रेक कीवर्ड जरूरी है, ये भी ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है using using F print F function. जो आप एफ प्रिंट फंक्शन यूज करते हैं, we can print on the standard output device. तो मतलब जो स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस होती है, जब आप स्क्रीन को प्रिंट कराते हैं, वहां पर स्क्रीन पर जो कंसोल पे दिखता है, तो क्या वहां पे आप प्रिंट करा सकते हैं? स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस पे कोई आप प्रिंट करा सकते हैं, अपनी स्क्रीन पर प्रिंट करा सकते हैं एफ प्रिंट एफ से? एफ प्रिंट एफ आपको पता होगा ये फाइल का फंक्शन है, इससे फाइल में प्रिंटिंग होती है, ना कि स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस पे। तो ये बात फॉल्स हो जाएगी। नेक्स्ट 2.10, 2.10 की बात करें तो it is better to use array than a link list when there is a fix size list in a program. तो क्या ये अच्छी बात है कि हम एरे का यूज करें लिंक लिस्ट की जगह पर जब फिक्स्ड साइज हो लिस्ट में, जब हमें प्रोग्राम में फिक्स साइज ही यूज करना हो तो हम लिंक लिस्ट की जगह एरे का यूज करें, ये बात अच्छी है? हाँ ये बात सही है, ठीक है ना। अगर हमारा साइज फिक्स हो तो हमें क्या जरूरत है हमें जो है लिंक लिस्ट को लेने की, ठीक है ना। एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मेमोरी भी लगेगी, और जब हमें पता है कि इतना ही इतना साइज फिक्स है, इतना ज्यादा हमें बढ़ाना नहीं है, तो ये बात ठीक है। तो ये 2.10 का आंसर भी ट्रू हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ये कह रहा है ना it is better to use array, अच्छी बात है एरे को यूज करें लिंक लिस्ट के मुकाबले जब फिक्स साइज हो। तो फिक्स साइज प्रोग्राम में फिक्स साइज हो मतलब हमें ना बढ़ाना हो, लिंक लिस्ट आप यूज करते हो जब आपको लगता है कि हाँ बढ़ाने की जरूरत पड़ सकती है। चलिए ठीक है, अब ट्रू फॉल्स भी कंप्लीट हो गए। अब आ रही है बारी मैच द फॉलोइंग की। तो मैच द फॉलोइंग चलिए देखते हैं। कह रहा है it is an operator that calculate size of a structure variable. ये वो वेरिएबल होता है जो साइज स्ट्रक्चर, किसी भी स्ट्रक्चर वेरिएबल के साइज को कैलकुलेट करता है कि कौन सा वेरिएबल है जो किसी भी वेरिएबल के साइज को कैलकुलेट करता है। हमने बताया है कि साइज ऑफ ऑपरेटर से ही आप करते हैं, साइज ऑफ ऑपरेटर से स्ट्रक्चर के वेरिएबल को आप पता लगा सकते हैं। साइज ऑफ लिखिए, स्ट्रक्चर का वेरिएबल उसमें पास कर दीजिए, वो बता देगा साइज ऑफ। आप किसी भी साइज ऑफ किसी भी वेरिएबल को आप लिखिए, साइज ऑफ बता देता है। तो साइज ऑफ की मदद से आप स्ट्रक्चर के वेरिएबल का साइज भी बता सकते हैं। तो इसका आंसर जे हो जाएगा, 3.1 का आंसर जे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है फंक्शन दैट रिवर्स स्ट्रिंग। कौन सा फंक्शन है जो स्ट्रिंग को रिवर्स कर देता है? तो क्या आप सोचते हैं कौन सा फंक्शन रिवर्स कर देता है? तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है एस टी आर रिव। तो ये जो S T R rev function है ये हमारी स्ट्रिंग को क्या कर देता है, रिवर्स कर देता है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है constant value 32767L is an example of. तो ये जो कांस्टेंट वैल्यू यहाँ पे दी हुई है, कांस्टेंट वैल्यू, ये जो कांस्टेंट वैल्यू दी है ये किस चीज का एग्जाम्पल है, ठीक है ना, ये किस चीज का एग्जाम्पल है? तो इसमें आपको ये देखिए एल दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये किस चीज का एग्जाम्पल है? ये आपका एग्जाम्पल लॉन्ग इंटीजर का है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा इसका आई, ठीक है ना। ये, ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर आई हो जाएगा। Constant value 32767L is example of long integer. फिर address of argument is passed in this method of passing. तो ये जो एड्रेस ऑफ आर्गुमेंट्स हैं, जो भी हमारे आर्गुमेंट्स के एड्रेस हैं वो पास किए जाते हैं इस मेथड में। तो ये मेथड क्या कहलाता है, हमने बताया है कि एक पास बाय वैल्यू होता है, एक पास बाय एड्रेस होता है। जब हमारे आर्गुमेंट्स की वैल्यू ना पास करके हमारे एड्रेसेस को पास किया जाए तो वो क्या होता है, वो कॉल बाय, अ, एड्रेस होता है। तो यहाँ पर या पास बाय एड्रेस होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, 3.4 एल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, it is an unconditional jump. ये क्या होती है अनकंडीशनल जंप? अनकंडीशनल जंप क्या होती है, हमने बता चुके हैं अनकंडीशनल जंप क्या होती है। तो हमने बताया कि अनकंडीशनल जंप होती है गो टू, ठीक है ना। तो गो टू में अनकंडीशनल जंप होती है, आप प्रोग्राम में कहीं भी कूद सकते हैं, कहीं पे भी जा सकते हैं, अ, तो जो है ये होती है अनकंडीशनल जंप। हमने पढ़ाया पूरा लाइव में आपको, पूरा जब हम बताया था ब्रेक कंटिन्यू गो टू पूरा लाइव किया था हमने, बहुत डिटेल में बात की थी। तो ये गो टू है। Data type that can store only zero and positive numbers. कौन सा ऐसा डेटा टाइप है जो सिर्फ जीरो स्टोर कर सकता है या नंबर्स को स्टोर कर सकता है? तो आपको पता होगा कि जो आपका अनसाइंड इंटीजर होता है वो या तो जीरो स्टोर करेगा या तो पॉजिटिव नंबर यूज करेगा, ठीक है ना। वहां पर आप नेगेटिव नंबर नहीं यूज करते हैं, तो वो क्या होता है, अनसाइंड इंट। तो अनसाइंड इंटीजर कोई आंसर है तो ये है एफ, ठीक है ना। तो अनसाइंड इंटीजर ऐसा करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, all the string constant must be covered between this symbol. तो किस सिंबल के अंदर सारे स्ट्रिंग कांस्टेंट लिखे जाने चाहिए, किस सिंबल के अंदर सारे स्ट्रिंग कांस्टेंट लिखे जाने चाहिए? हम बता चुके हैं कि डबल कोट, डबल कोट्स में स्ट्रिंग कांस्टेंट लिखे जाते हैं, सिंगल कोट्स में कैरेक्टर कांस्टेंट लिखे जाते हैं। तो डबल कोटेशन मार्क्स होना चाहिए यहाँ पे आंसर, ये है ई, ई यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है, तो डबल कोटेशन मार्क। फिर नेक्स्ट 3.8 कह रहा है it is a keyword use to assign alternative name to existing data type. ये कल भी क्वेश्चन आया था, लास्ट लाइव में भी पूछा था हमने, ये क्वेश्चन आया था, it is a keyword to use assign alternative name to existing data type. तो ये कौन सा कीवर्ड है जो क्या करता है, अल्टरनेटिव नेम देता है। तो अल्टरनेटिव नेम कौन सा कीवर्ड देता है, हमने बताया था टाइप डेफ। टाइप डेफ से आप किसी भी डेटा टाइप को एक नया नाम दे सकते हैं। तो टाइप डेफ इसमें आंसर हो क्वेश्चन में यहाँ पे ऑप्शन में होगा। देखिए टाइप डेफ है कहीं, टाइप डेफ, टाइप डेफ, ये देखिए जी है, तो जी है टाइप डेफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है डेटा टाइप टू 45.2 एफ, तो 40.2 एफ ये इसका डेटा टाइप क्या है? अब जाहिर सी बात यहाँ पे एफ दिया हुआ है, एफ दिया हुआ है तो ये फ्लोट होगा, तो अब यहाँ पर ये फ्लोट है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये इसका डेटा टाइप क्या होगा, फ्लोट होगा, तो ये, ये क्या हो जाएगा, फ्लोट, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है return type of printf function. तो जो फंक्शन, जो प्रिंटफ फंक्शन होता है उसका रिटर्न टाइप क्या होता है, ठीक है ना। जो प्रिंटफ फंक्शन होता है वो के, के, उसका रिटर्न टाइप क्या होता है। देखिए प्रिंटफ फंक्शन हमें ये वापस करता है कि हमें कितने कैरेक्टर प्रिंट करने हैं, नंबर ऑफ कैरेक्टर कितने प्रिंट करने हैं, नंबर हमें वापस करता है। तो अब जाहिर सी बात है नंबर किस चीज में होता है, नंबर इंटीजर में होता है। तो जो रिटर्न टाइप प्रिंटफ फंक्शन का होता है वो इंट होता है, इंटीजर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा इंटीजर बी। क्लियर हो रहा है ना। तो थ्री, थ्री पॉइंट वन का आंसर हो जाएगा बी। चलिए ठीक है, अब आपके एमसीक्यू हो गए और उसके बाद हमने देखा ट्रू फॉल्स भी हो गए और अब आपके मैच द फॉलोइंग भी हो गए। उम्मीद करते हैं आप लोगों के भी आंसर आप लोग सही साथ साथ आंसर दे रहे होंगे और थर्टी में काफ़ी आप लोगों के सही हो गए होंगे। लास्ट में कमेंट में लिख के लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपके फोर्टी में कितने सही हुए। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, फिल इन द ब्लैंक्स में हम आ जाते हैं। This symbol is used to access the value pointer by a pointer. ये कौन सा ऐसा सिंबल है जिससे हम एक्सेस कर सकते हैं value pointed by a pointer, ठीक है ना। Value pointed by a pointer, अगर कोई पॉइंटर है हमारा, उस पॉइंटर की मदद से हम अब जो पॉइंटर हमारा जिस भी वेरिएबल को पॉइंट आउट कर रहा है उसकी वैल्यू को कैसे एक्सेस कर सकते हैं, हम बता चुके हैं डी रेफरेंस ऑपरेटर। और यहाँ पे डी डी रेफरेंस ऑपरेटर के लिए आप कौन सा सिंबल यूज करते हैं, एस्ट्रिक। तो आपको पता ही है 4.1 का आंसर क्या हो जाएगा, एस्ट्रिक। चलिए नेक्स्ट आ रहा है, when an array is declared. जब एरे डिक्लेयर की जाती है तो array name is defined as, जब एरे डिक्लेयर की जाती है तो एरे एरे नेम को डिफाइन किया जाता है as to the first element. पहले एलिमेंट का वो क्या होता है, हमने बताया पहले एलिमेंट का वो कांस्टेंट पॉइंटर होता है, ठीक है ना। तो जब एरे का एरे डिक्लेयर की जाती है तो जो एरे का नाम होता है तो वो पहले एलिमेंट का कांस्टेंट पॉइंटर होता है। अगर आपको जानना हो एरे का जो है पहले पहले एलिमेंट का एड्रेस क्या होगा, आप खाली एरे नेम लिखिए और वो एकदम पॉइंटर की तरह काम करेगा। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, M P I is a constant, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस वाले का आंसर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट पॉइंटर। कांस्टेंट पॉइंटर का मतलब एम। अब नेक्स्ट आ रहा है three four point three, four point three कह रहा है M P I, M P I is a constant that represent twenty four by seven ratio, it is declared in. ये किस फाइल में डिक्लेयर किया जाता है, कौन सी हेडर फाइल में डिक्लेयर किया जाता है, ये आपकी मैथ डॉट एच में डिक्लेयर किया जाता है, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर मैथ डॉट एच देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये ई हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 4.4, 4.4 कह रहा है this function reads data from S T standard input stream. तो स्टैंडर्ड इनपुट स्ट्रीम से कौन सा फंक्शन डेटा को रीड करता है भाई, कौन सा फंक्शन स्टैंडर्ड इनपुट मतलब जो आप यूज करते हैं जब आप रन कराते हैं प्रोग्राम को, ठीक है ना, फिर आप इनपुट देते हैं, इनपुट देते हैं तो वो जो स्टैंडर्ड इनपुट हुई और वहां से फंक्शन, वहां से कौन से किस फंक्शन की से मदद से आप रीड करते हैं, वो कहता है कि enter your number, enter your age, तो आप एज डालते हैं और प्रोग्रामिंग में क्या लिखा होता है, स्कैनएफ एज किया होता है ना, तो वो स्कैनएफ फंक्शन होता है। देखिए स्कैनएफ आंसर में है कहीं, ये देखिए एफ में दिया हुआ है स्कैनएफ, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एफ है स्कैनएफ, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एफ। 4.4 का आंसर क्या हो जाएगा, एफ। 4.5 आ गया, default return type of any user defined function. तो किसी भी किसी भी यूजर डिफाइंड फंक्शन का रिटर्न टाइप क्या होता है, किसी भी यूजर डिफाइंड फंक्शन का रिटर्न टाइप क्या होता है। देखिए किसी भी फंक्शन का जो यूजर, कोई भी फंक्शन हो उसका जो रिटर्न टाइप होता है वो हमेशा क्या होता है, कोई भी फंक्शन हो, ठीक है ना, तो उसका रिटर्न टाइप इंटीजर होता है। अगर कोई भी कोई भी फंक्शन उसका अगर रिटर्न टाइप स्पेसिफाई नहीं किया गया है तो उसका रिटर्न टाइप इंटीजर होता है। तो इसमें देखिए इसका आंसर इंटीजर हो जाएगा। ये बात ध्यान रखिए, अगर आप स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं तो उसका उसका रिटर्न टाइप क्या होगा, इंटीजर। तो ये क्या हो जाएगा, इसका एच हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा, एच। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है इन do while loop, ठीक है ना, 4.6 in do while loop, do while loop में क्या होता है, do while loop में अगर हम बात करें तो do while loop में क्या चीज होती है, this symbol is required after condition. Condition के बाद कौन सा सिंबल जरूरी होता है, अगर हम do while loop में बात करें तो do while loop में कौन सा सिंबल कंडीशन के बाद जरूरी होता है, तो कौन सा सिंबल लगाना जरूरी है, अगर आपने वो सिंबल नहीं लगाया तो आपका कोड गलत होगा do while loop में। आपको पता होगा जब do while में हम नीचे कंडीशन do लिखते हैं, फिर उसकी बॉडी लिखते हैं, फिर वाइल लिखते हैं, और वाइल की कंडीशन के बाद हमें सेमी कोलन लगाना जरूरी है। देखिए सेमी कोलन कोई आंसर में है, हाँ ये देखिए ए दिया हुआ है, इसका मतलब है कि 4.6 का आंसर ए हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट 4.7 आ रहा है, 4.7 में कह रहा है we must use this symbol access structure member. तो एक्सेस करने के लिए स्ट्रक्चर के मेंबर्स को हमें एक्सेस करने के लिए कौन सा वेरिएबल चाहिए, कौन सा सॉरी जो है कौन सा सिंबल चाहिए, हम किस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं स्ट्रक्चर के मेंबर को यूज करने के लिए। तो हम बता चुके हैं कि स्ट्रक्चर के मेंबर को यूज करने के लिए आप डॉट ऑपरेटर यूज करते हैं, ठीक है ना। और अगर वो पॉइंटर टाइप के वेरिएबल्स हैं हमारे स्ट्रक्चर के तो आप क्या यूज करते हैं, <coughs> तब आप जो है हाइफन और एरो सिंबल यूज करते हैं ना। लेकिन वैसे नॉर्मली डॉट, तो डॉट यहाँ पे दिया हुआ है तो ये आप डॉट का इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट 4.8 आ रहा है, this data structure facilitates to insert, delete and data during the program execution. तो कौन सा ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है जो ये फैसिलिटी देता है कि आप क्या कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो ड्यूरिंग द प्रोग्राम एग्जीक्यूशन, ठीक है ना, इंसर्शन और डिलीशन कर सकते हो। तो कौन सा ऐसा है डेटा स्ट्रक्चर जिससे आपको आसानी से इंसर्शन और डिलीशन कर सकते हो, हमने बताया है लिंक लिस्ट। लिंक लिस्ट ऐसा जो है डेटा स्ट्रक्चर है कि आप जो है <clears throat> इंसर्शन और डिलीशन कर सकते हैं प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान लिंक लिस्ट में ही हो सकता है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है global variable. Global variable is initialize to this. तो जो ग्लोबल वेरिएबल होता है वो क्या, उसमें क्या होता है, बाय डिफॉल्ट क्या पड़ जाता है अगर कोई वेरिएबल ग्लोबल है, तो हमने कहा उसकी वैल्यू बाय डिफॉल्ट जीरो होती है, तो इसका जीरो आंसर है। तो हाँ इसका देखिए जीरो आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, ये जीरो है, H I I I answer zero दिया हुआ है। नेक्स्ट देखिए कह रहा है pair of question, a pair of question mark and colon is known as. तो जहां पर क्वेश्चन मार्क और कोलन क्या कहलाता है, क्वेश्चन मार्क और कोलन क्या कहलाता है सी प्रोग्रामिंग में, हम बता चुके हैं कि क्वेश्चन मार्क और कोलन सी प्रोग्रामिंग में क्या कहलाता है। तो हमने बताया है कि क्वेश्चन मार्क और कोलन सी प्रोग्रामिंग में आपका क्या कहलाता है, कंडीशनल ऑपरेटर। तो कंडीशनल ऑपरेटर आपको कहीं दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए ये जो बी दिया हुआ है ऊपर, अगर आप ध्यान से देखें तो ये जो बी दिया हुआ है ये क्या है, ये आपका कंडीशनल ऑपरेटर है। तो कंडीशनल ऑपरेटर की मदद से आप क्या कर सकते हैं सी प्रोग्रामिंग में, ठीक है। तो बी पार्ट यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये कंडीशनल ऑपरेटर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका बी पार्ट, कंडीशनल ऑपरेटर। तो चलिए इस तरीके से आपका पूरा पेपर खत्म हो गया और जैसा हमने बताया कि इस पेपर में आपने पूरी सारी चीजें कवर की और पूरे 40 मार्क्स का आपका ये पूरा पेपर कवर हो गया। और इसमें आप जैसा देख पा रहे हैं इसमें सारी चीज़ें हमने कवर की हैं, ठीक है ना। तो अब इसमें आप उम्मीद करते हैं कि आप लोगों के क्वेश्चन सब ज़्यादातर 40 में सही हुए होंगे, और अब कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि 40 में आपके कितने सही हुए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अब बाकी फिर हम नेक्स्ट डे आगे करते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना काफ़ी था, फिर नेक्स्ट डे मिलते हैं। Take care, good bye.